नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम मीडिया मंथन में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. मीडिया मंथन के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे ओपिनियन पोल और पत्रकारिता। इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं चार खास मेहमान। हमारे साथ हैं जनसत्ता के संपादक Om Thanvi, हमारे साथ हैं Vipul Mudgal, सीएसडीएस से जुड़े हैं, सीएसडीएस जो चुनाव सर्वेक्षणों के लिए काफी विख्यात है, और हमारे साथ हैं N K Singh, वरिष्ठ पत्रकार और पत्रकारों टेलीविजन चैनलों के संपादकों की जो संस्था है उसके आप जनरल सेक्रेटरी हैं। हमारे साथ हैं हरतोष बल, जो कैरवान मैगजीन के राजनीतिक संपादक हैं। इन चारों मेहमानों का हम स्वागत करते हैं और मैं चाहता हूं कि कार्यक्रम शुरू हम लोग करें बातचीत। इसके पहले इस विषय से जुड़ी एक छोटी सी चित्रकथा अभी देखते हैं, इसके बाद हम सवाल जवाब पर आएंगे।
ओपिनियन पोल की विश्वसनीयता पर कई बार सवाल उठ चुके हैं, लेकिन हाल में एक टीवी चैनल के स्टिंग ऑपरेशन ने इस मुद्दे को नए सिरे से गरमाया है। इससे ओपिनियन पोल में शामिल दोनों पक्ष, सर्वे कंपनी और मीडिया हाउस सवालों के घेरे में आते हैं। पहला सवाल ये कि क्या मीडिया हाउस को चुनाव सर्वेक्षण को लेकर पूरी तरह बाहरी सर्वे कंपनियों पर निर्भर रहना चाहिए? दूसरा सवाल ये कि चुनाव के दौरान ज्यादातर सर्वे कंपनियों के मीडिया के साथ गठजोड़ होने के क्या मायने हैं? बाकी सर्वेक्षणों की तरह चुनावी सर्वेक्षण क्यों नहीं प्रेस रिलीज की शक्ल में मीडिया को पहुंचता है? क्या ऐसे हालात में तीसरा पक्ष यानी राजनीतिक पार्टियां इसे अपने मुताबिक इस्तेमाल करने की कोशिश नहीं कर सकती? क्या ऐसी संरचना में विश्वसनीयता कायम रह सकती है? पिछले 10 साल में ऐसे कई चुनाव हुए हैं जब सर्वे कंपनियों की भविष्यवाणियां बड़े अंतर से गलत साबित हुई हैं। तब से लेकर अब तक कई सिरे से इस पर बातचीत होती रही है। आचार संहिता लागू होने के बाद चुनाव आयोग इसे बंद करने के पक्ष में है। 2004 में सर्वदलीय बैठक में भी इस बात पर सहमति बनी थी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। नए विवाद में ओपिनियन पोल को लेकर मीडिया हाउस और सर्वे कंपनियां दोनों सवालों के घेरे में आए हैं। अगर यह आंकड़ों में छेड़खानी का मामला इतना सपाट है तो इस पर बेहद गंभीरता से सोचने की दरकार है। दिलीप खान, राज्यसभा टीवी।
थानवी जी, आपने हमारी चित्रकथा देखी और आपने टेलीविज़न चैनल पर, एक खास चैनल पर आपने अभी हाल के दिनों में ये भी देखा कि कैसे जो ओपिनियन पोल्स हैं वो किस तरह से कराए जा रहे हैं, उसके पीछे की क्या कहानी है, क्या पत्रकारिता वाकई ओपिनियन पोल्स का जो एक अंधड़ चुनाव के दौरान बहता है, हर पंद्रह दिन पर, दस दिन पर अब तो हो गया है, एक ओपिनियन पोल आ जाते हैं। चुनाव रिपोर्टिंग एक एक एज होल एक जर्नलिज्म जो है उसका उसका उसको कितना इसने योगदान दिया है इस इस तरह के ओपिनियन पोल ने?
देखिए, पत्रकारिता का काम जो है, अब तक हम एक परिभाषा सुनते आए हैं कि जानकारी देना है।
मेरा मानना यह है कि ये बिल्कुल एक टेक्स्ट बुक जैसी परिभाषा है। अच्छी पत्रकारिता आपकी समझ बढ़ाती है, सिर्फ जानकारी नहीं बढ़ाती है। लेकिन ये जो गोरख धंधा है सर्वेक्षणों का, इसने कोई समाज में समझ बढ़ाने का काम या विवेक बढ़ाने का काम किया हो ये नहीं है। इसने धंधा जरूर चमकाया है, लोगों ने इसमें पैसा बनाया है और इसलिए अकारण नहीं है कि जब चुनाव आयोग ने कुरैशी साहब के वक्त जब ये कहा कि इसके ऊपर रोक लगनी चाहिए, तब एडिटर्स गिल्ड जैसी संस्था वो भी बहुत सजग होकर के और प्रधानमंत्री के दरवाजे तक पहुंच गई थी और उन्होंने ये कहा था कि ये इसके ऊपर रोक नहीं लगनी चाहिए। क्यों नहीं लगनी चाहिए? क्योंकि आपका वो व्यापार है, आप वहाँ जानकारी बढ़ाने के लिए या लोगों के विवेक को बढ़ाने के लिए नहीं चिंतित हैं। इसलिए चिंतित हैं क्योंकि हमारे यहाँ लोगों में समाज जो है, ये मुझे कहते हुए थोड़ा संकोच होता है कि ज़्यादातर समाज हमारे यहाँ पे निरक्षर है और उसमें आप देखिए कितने लोग ज्योतिष की तरफ, आपको सड़क के ऊपर ज्योतिषी बैठे मिलते हैं क्योंकि लोग भविष्य जांचना चाहते हैं। तो आप लोगों में बहुत जल्दी एक ऐसी उत्कंठा पैदा करते हैं कि देखिए हम आपको पहले बता देते हैं क्या होने वाला है, अब होता है या नहीं होता है, लेकिन उस निरक्षर समाज में जब उस जानकारी को आप फैलाते हैं तो वो जो असर डालती है वो कई बार इतना खतरनाक होता है कि वो लोकतंत्र की कीमत के ऊपर हो सकता है। इसलिए मैं मानता हूँ कि ये गोरख धंधा जो है ये कोई लोकतंत्र के लिए मैं इसको कोई बहुत अच्छी चीज़ नहीं मानता हूँ।
आ, अगर हम आपसे पूछें, चूँकि आप सीएसडीएस से जुड़े भी हैं, पत्रकारिता से भी लंबे समय तक जुड़े रहे हैं, आ, हम अच्छे जो सर्वे हैं, बहुत सारे इश्यूज़ को लेकर सर्वे हो सकते हैं, हम उनकी बात नहीं करते हैं, लेकिन थानवी जी ने जिस गोरख धंधे की बात की जो चुनाव के मौसम में अचानक बहुत तेज हो जाता है, अगर उसके कॉन्टेक्स्ट में हम आपसे जानना चाहें कि क्या वाकई इसने आ, समाज को आ, या पाठकों को या दर्शकों को आ, ज्ञान से जोड़ा है या सिर्फ गोरख धंधे पर अपने को केंद्रित रखा है?
जैसे मान लीजिए आप एक सर्वे करने के लिए जाते हैं और आप आ, कोई ओपिनियन निकाल के लाते हैं वहां से। मान लीजिए कि आप एक गांव में गए और आपने गांव में जाके कहा कि भाई क्या राय है आप लोगों की, दस लोगों से बात की और आप लौट के आ गए। पता चला कि आप सिर्फ गांव के एक हिस्से में गए और जो वोकल तबका है, जो बोलता है, उसी की आवाज़ सारी आ गई। या जो हम ड्राइंग रूम्स में चर्चा करते हैं, बातचीत करते हैं, ये फलां की हवा चल रही है, इसकी हवा चल रही है। तो एक अच्छा सर्वेक्षण जो है वो आपको देश का मिजाज बताता है। ये एक अपने आप में बड़ी अच्छी चीज़ है। मुझे लगता है कि खाली इसी बारे में नहीं, public opinion जिन जिन चीज़ों में ज़रूरत हो, मान लीजिए कि आप महिलाओं पर अत्याचार के बारे में बात हो या किसी भी बारे में बात हो, तो ये नहीं, सुनिए जी।
विपुल, विपुल मुझे माफ़ कीजिएगा, प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा हस्तक्षेप करने के लिए। देखिए, हम मेथडोलॉजी पर जरूर बात करेंगे थोड़ा सा थोड़ी देर बाद, लेकिन हम अभी ये जानना चाहते हैं कि क्या इसको अभिव्यक्ति की आज़ादी के प्रश्न से जोड़ा जाना जरूर कैसा लगता है आपको?
जी, मैं आपको यही कह रहा हूं, मैं आपको यही कह रहा हूं, मैं मैं आपको यही कह रहा हूं Urmilesh जी कि सवाल यह है कि आप एक साइंटिफिक तरीका है जिससे कि आप public opinion के ऊपर एक काफ़ी ऐसी चीज़ें बाहर ला सकते हैं जो बाहर नहीं आती। जैसे जो वॉइसलेस है उनकी वॉइस आती नहीं है, तो आप जो कुछ खास लोग हैं उनकी आवाज़ आती रहती है। टेलीविज़न के स्टूडियो में हाथ खड़े करवा देते हैं, किसने कितने लोग पक्ष में, कितने लोग विपक्ष में, सब आस पड़ोस के स्कूल कॉलेजेस से लाए हुए बच्चे होते हैं, कोई उनको
अगर अगर हम आपसे जानना चाहें, देखिए उन्नीस सौ तिरासी का एक घटनाक्रम मुझे याद आ रहा है। उन्नीस सौ तिरासी में आंध्र प्रदेश में चुनाव होने होने थे, हुए थे, और उसमें दोराब सोपारीवाला, उन्होंने India Today ग्रुप के लिए एक सर्वे किया।
जी
वो सर्वे पूरी की पूरी तरह गलत साबित हो गया। उन्होंने कहा था कि कांग्रेस आ रही है और टीडीपी आ गई और बुरी बहुत बड़ी बड़े बहुमत से आई। उन्होंने उस पर गहरा दुख व्यक्त किया और यहां तक कि मैंने सुना एक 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 लेख में उन्होंने ये भी दर्ज कराया कि मैंने India Today ग्रुप से फीस तक नहीं वसूली, इतना मैं दुखी था।
जी नहीं, गलत तो हो ही सकता है, गलत में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अब मैं मैं नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूं कि मैं ये कह रहा हूं कि पहले कई ऐसे सर्वेयर्स रहे हैं, कैसे कई ऐसे पोलस्टार रहे हैं जो हो सकता है गलत साबित हो जाएं, उनके सर्वे बिल्कुल सही ना निकलें, लेकिन कहीं ना कहीं एक कमिटमेंट उस साइंस के प्रति, उस मेथोडोलॉजी के प्रति रहा है। लेकिन आज के जो सर्वे जो भी हाल में हमने देखा पर्दाफाश हुआ, जिस तरह से हो रहे हैं, एक तरह से बड़ा बाजार बन गया है सर्वेयर्स का, जिनके जिनकी कोई मेथोडोलॉजी भी नहीं सामने उभर के आ रही है, जिनका प्रशिक्षण नहीं है समाज विज्ञान से लेकर के अर्थशास्त्र या मीडिया में। तो ऐसे कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं आपसे जानना चाहूँ, आज के माहौल पर टिप्पणी करना चाहूँ तो क्या करेंगे आप?
बिल्कुल, मैं एक लाइन में ये कहूँगा कि इनकी बहुत आवश्यकता है, ये बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, लेकिन हर चीज़ को करने के एक बेवकूफ़ी के और समझदारी के तरीके होते हैं। अगर आप लगातार इसको नज़रअंदाज करते रहेंगे कि किस तरह के लोग बैठे हैं, इंडस्ट्री के ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं लगाएंगे, तो ये जो हो रहा है ये इससे भी ज़्यादा होगा। और जो जिस बीमारी का हम इलाज करना चाह रहे हैं वो इलाज से मतलब इलाज जो है वो बीमारी से ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा, ये स्थिति आएगी।
N K Singh, आपकी क्या इसी विषय पर क्या राय है?
देखिए, इस चर्चा के दो भाग हैं। एक है गोरख धंधे वाला। गोरख धंधा बिल्कुल बंद होना चाहिए। हम लोग काफ़ी आहत हैं ये जो कुछ भी आप आज चर्चा कर रहे हैं इसको लेके पूरी की पूरी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सारे लोग बहुत परेशान हैं कि इसका कोई ना कोई सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा, क्योंकि हमारी क्रेडिबिलिटी काफ़ी गिरी है। बहुत हम इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं कि गलती हमारी बहुत बड़ी है। इसका दूसरा कंपोनेंट है कि ओपिनियन पोल की उपादेयता क्या है। ओपिनियन पोल अगर आप गौर से देखें तो बहुत बड़ी ज़रूरत है किसी भी डेमोक्रेसी को मैच्योर करने के लिए। ओपिनियन पोल इसलिए जरूरी है कि आप याद रखिए, भारत में पहला ओपिनियन पोल 1957 में हुआ था, एरिक डिकोस्टा ने किया था, वो फेल, वो, वो गलत निकला। दोबारा किया 62 में, वो भी गलत निकला। उसके बाद 10 साल 12 साल फिर कोई ओपिनियन पोल नहीं हुआ। 80 से ये सिलसिला शुरू होता है जब इंदिरा गांधी इमरजेंसी के बाद फिर आती है।
67 में भी कराया, एक्सप्रेस ने छापा था उसे, दूसरे लोगों ने।
हाँ, लेकिन वो इंडिविजुअल ने कराया था, वो मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं।
जी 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 जी।
हमें लगता है कि ओपिनियन किसी भी मैच्योरिंग डेमोक्रेसी में ओपिनियन पोल या एडिटोरियल, अगर आप यही लॉजिक एक्सटेंड कर देंगे तो एडिटोरियल भी ओपिनियन बनाता है। तो समाज में ओपिनियन बनाने का काम एजुकेट करने का, जैसा कहा Om Thanvi जी ने, हम एजुकेट भी करते हैं। तो क्या प्रॉपर एजुकेशन है? हाँ, जो सबसे बड़ी समस्या आ रही है, ओपिनियन पोल इंडिया में साइंटिफिक हो नहीं पाया है, क्योंकि सौ सैकड़ों आइडेंटिटी ग्रुप्स हैं और हर पहचान समूह जो है वो दूसरे से क्लैश करता है। ऐसे में जब आप ओपिनियन सीकिंग के लिए जाते हैं तो मल्टी आइडेंटिटी सोसाइटी में जिस जो कि हेट्रोजीनियस है, उसमें बहुत मुश्किल पड़ता है कि आप आइडेंटिटी सही ले पाएं। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। जैसे अमेरिका में ये दिक्कत नहीं है, आप 1600 के सैंपल साइज में आप ओपिनियन ले लेते हैं, लेकिन भारत में 15,000 के भी सैंपल साइज में ओपिनियन इसलिए नहीं ले सकते कि मल्टी आइडेंटिटी सोसाइटी और एक दूसरे से आइडेंटिटीज क्लैश करती हैं।
क्योंकि सवाल इस बात का है कि वो मेथोडोलॉजी में आप कितने लोगों का सैंपल लेते हैं वो शायद उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि रिप्रेजेंटेशन रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा।
रिप्रेजेंटेटिव नेचर होना चाहिए जी, रिप्रेजेंटेटिव नेचर
लेकिन अगर हम आ, जैसे सब लोग कह रहे हैं, आ, लेकिन आ, अगर अगर आप देखें एडिटर्स गिल्ड हो या जितनी और जर्नलिस्टों की बॉडीज़ हैं, जितने एसोसिएशंस हैं, कोई इस विषय पर स्टैंड लेने को तैयार नहीं है। सबको लगता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी का ये प्रश्न है, सबको ये लगता है कि इसके करेक्शंस होने चाहिए, कोर्स करेक्शन होना चाहिए, मेथोडोलॉजी ठीक हो जाए, सैंपल सर्वे के बारे में जानकारी ली जाए, वगैरह वगैरह। तो इसका मतलब बुनियादी तौर पे जो चीज़ें चल रही हैं, जिसका पर्दाफाश अभी हुआ है हाल के दिनों में, ऐसे दौर में केवल मेथोडोलॉजी की बात करना, करेक्शन की बात करना, व्यक्ति की आज़ादी से जोड़ना, एक जर्नलिस्ट के रूप में इसको कैसे लेते हैं आप?
देखिए, एक तो सवाल गहरा है, पर मेरा विचार यही है कि अगर आप ये सबूत कर सकते हैं कि ओपिनियन पोल से इलेक्शन के परिणाम पे असर पड़ता है और एक घोर असर पड़ता है, तो ज़रूर बैन की बात हो सकती है, पर मुझे नहीं लगता कि ये होता है। जहाँ तक बात है कि पैसे के लेन देन से आप ओपिनियन पोल्स को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, ये बात सामने आ चुकी है। पर अपने को ये भी मालूम है कि पैसे की लेन देन से अखबार के आप हर परिस्थिति को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, हमें ये भी मालूम है कई अखबारों में है। तो इसी के कारण आप न्यूज़ को बैन नहीं कर सकते हैं, उसका भी असर पड़ता है इलेक्शन पे। तो फिर रह घूम फिर के बात तो रह जाती है मेथडोलॉजी की, और मेथडोलॉजी में मेरे को लगता है कि दो चार चीज़ें हैं जो हमारी एक समाज और मीडिया में स्टेटिस्टिकल मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण बहुत प्रचलित है। हम लोग बार बार बात करते हैं मेथडोलॉजी पोलिंग की, पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है जब हम पोलिंग परसेंटेज को सीट में कन्वर्ट करते हैं। उसका कोई साइंटिफिक मेथड नहीं है। ज़्यादातर वो जब इलेक्शन में भी सीट परसेंटेज वोट में कन्वर्ट होता है, सीटों में कन्वर्ट होता है, वो एक जुआ है। मेरे को लगता है
नहीं, कई बार उल्टा होता है, वोटिंग परसेंटेज बढ़ जाता है और सीट के नंबर कम हो जाते हैं।
जी बिल्कुल।
मेरे को लगता है कि ओपिनियन पोल्स को सिर्फ वोटिंग परसेंटेज तक सीमित रहना चाहिए। ये सीट कन्वर्जन जो है, इसका आप कोई सीधा उपाय, कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला जो हम लोग वैलिडेट कर सकें वो नहीं है।
एक ऑकुन्स लॉ आया था, काफी पहले ऑकुन्स लॉ आया था, उसके बाद दो तीन लॉज आए, दो तीन मेथड्स आए, लेकिन अभी भी सीट का कन्वर्जन आप देखें 98 में, 99 में और 2004 में सीटें पार्टियों की बढ़ गई और वोट परसेंटेज कम हो गया। तो ये पैराडॉक्स उसमें है।
चलिए, एक बात उभर के आ रही है कि सीटें बताने के बजाय हम सिर्फ कुछ महत्वपूर्ण आंकड़ों तक सीमित रखें। क्या-क्या इसके और पहलू हो सकते हैं, हम इस विषय पर भी बात करेंगे, इन पहलुओं को भी छुएंगे एक अंतराल के बाद।
थानवी जी, आ, अभी अंतराल से जस्ट पहले आ, हमारे मित्र हरतोष बाल ने कहा कि भाई न्यूज़ में, संपादकीय में, विश्लेषणों में भी आ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी आती हैं जो ओपिनियन का निर्माण करती हैं, लोगों के बीच में गलत प्रचार करती हैं और एक तरह से उनका इशारा पेड न्यूज़ की तरफ था। अब हमारा ये कहना है कि अगर पेड न्यूज़ के खिलाफ हम हैं तो इस तरह के जो ओपिनियन हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि ये भी पेड हैं, इन दोनों के बीच क्या आप फील करते हैं? ओपिनियन जो बनाने वाले पोल हैं जिसके लिए पैसा भी लिया जा रहा है, ऐसा भी चीजें, ऐसी भी चीजें सामने आई हैं। मैं सभी सर्वे के बारे में ऐसा नहीं कह रहा हूं, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, जो जो चीज़ें हमारी बिरादरी को, हमारी बिरादरी की प्रतिष्ठा को आंच पहुंचाती हैं, उन सब के ऊपर हमको दोबारा सोचना चाहिए। ये कहना कि चूंकि देखिए इसमें ओपिनियन है तो ओपिनियन तो वहाँ पर भी होती है, वहाँ पर भी होती है, उन सब चीज़ों को भी देखिए। अभी हम जिसकी बात कर रहे हैं वहीं तक रहते हैं। मेरा सीधे बुनियादी सवाल ये है कि इसकी ज़रूरत क्या है। अगर मान लें कि ये नहीं होते सर्वेक्षण, इससे क्या फ़र्क पड़ता है समाज की सेहत पर और पत्रकारिता के? हम तो पत्रकारिता की बात कर रहे हैं ना, हम उन लोगों की कंपनियों की बात नहीं कर रहे हैं जिनको इनसे मुनाफा होता है। ये तो अखबार और टीवी वाले करवाते हैं, वो भी मैं कह रहा हूँ मुनाफे के लिए करवाते हैं, वो भी चलो मान लें, वो कहेंगे हम चैनल चलाते हैं इसीलिए, लेकिन आप किस कीमत पर ये करते हैं? और मेरा सिर्फ एक उदाहरण मैं आपको दूंगा, वो ये है कि रोग शैया पर कई मरीज लेटे हुए हैं और आप जो है उनका इलाज करने वाला उस वक्त करेगा जब मत देने आएगा, और आप पहले से एक सर्वे करवाते हैं और सर्वे करवा के बताएंगे कौन जिंदा रहने वाला है, कौन मरने वाला है। और होता क्या है, आप ये पाएंगे कि ज्यादातर जो हैं वो झूठे साबित होते हैं।
हरतोष, एक, एक सवाल तो जरूर उभरता है थानवी जी की इस बातचीत में, हो सकता है पूरी तरह उनसे सहमत ना हो और वो अधिकार है किसी को भी, लेकिन सवाल इस बात का है कि जो पोल सर्वे करने वाली एजेंसियां हैं वो मीडिया से बाहर की एजेंसियां हैं आमतौर पे, एक अलग बाजार है वो, उस बाजार से मीडिया का एक रिश्ता बना है इन सर्वेज के माध्यम से, खासकर नब्बे के दशक के बाद।
जी एकदम।
अब सवाल इस बात का है कि हम रेगुलेशन या सेल्फ रेगुलेशन की बात कर रहे हैं, हम पेड न्यूज़ के खिलाफ लड़ने की बात कर रहे हैं, हम बहुत सारे और करेक्टिव मेजर्स लेने की बात कर रहे हैं, आई मीन हम पत्रकार लोग या एडिटर्स गिल्ड या, या जितने एसोसिएशंस हैं, लेकिन वो एक समानांतर दुनिया, बाहर की दुनिया है, एक ऐसी दुनिया है जो आपके पैरेलल खड़ी हो रही है, आपके आधार पर खड़ी हो रही है, तो उस पर तो कोई आप उसको रेगुलेट नहीं कर सकते, उसको सेल्फ रेगुलेट नहीं कर सकते मीडिया के जरिए।
एक, एक लाइन जो है जिसमें बल साहब और बोल देंगे, मैं इस पे भी आप रोशनी डालिए कि क्या ये एक तरह का जुआ और सट्टा फैलाने में मदद नहीं करता है, ये भी आप देखिए इस चीज को।
जी जी।
नहीं देखिए, जहां तक सामाजिक पहलू हैं जो थानवी साहब ने रेज की, बात सही है, पर जहां तक बैन की बात आती है, ये हाँ सवाल उठा रहे हैं रेगुलेशन।
नहीं, हम बैन की केवल बात नहीं कर रहे हैं, हम एक सवाल उठा रहे हैं कि भाई वो एक बाहर की एजेंसी है, उस पर आप उसको आप नियंत्रित नहीं कर सकते, उसको आप रेगुलेट भी नहीं कर सकते हैं।
नहीं देखिए, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी, चाहे कोई भी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन कहे कि ये किसी और एजेंसी ने पोल चलाया है, अगर आप उस पोल को छाप रहे हैं, उस पोल को दिखा रहे हैं, तो जिम्मेदारी आपकी है।
उसको खरीद सकते हैं।
ये जिस हर तरह, चाहे कॉन्टेम्प्ट लॉ में हो, उसी तरह ओपिनियन पोल में आपको ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और इसका मतलब ये है कि आपके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उसको समझें, पोल की मेथडोलॉजी समझें, ये समझें सवाल क्या पूछे गए हैं, प्रोजेक्शन कैसे हुई हुई है, और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लें।
जी। आई थिंक आपको आउटलुक के उस समय एडिटर इन चीफ थे विनोद मेहता साहब, और उन्होंने I think छः साल पहले यही इसी असमंजस के बीच या इसी अंतर संघर्ष के बीच वैचारिक उथल पुथल के बीच कहा कि भाई हम इतना पैसा उनको देते हैं सर्वे कराने वाली एजेंसियों को और और हमें पाठकों के सामने हमारी भद्द वो पिटाते हैं, हम बंद करते हैं ऐसा खेल। तो ये ये एहसास है। अब सवाल इस बात का है N K Singh कि अगर कोई एडिटर, सीनियर एडिटर, काफी अनुभवी एक पत्रकार, अगर वो ये फील करता है कि भाई हम उनको आ, समझा नहीं सकते, उनकी मेथोडोलॉजी में करेक्टिव मेजर्स की बात जो है वो वो मीडिया के स्तर पर शायद संभव नहीं है, कि इसको आप कैसे देखते हैं? क्या वो एहसास विनोद मेहता का है, वो एक पूरे इस पूरे देश के मीडिया की एक कहानी नहीं है?
आ, नहीं, इसका एक तरीका है। आज ही हम लोगों ने सवेरे सोचा, ये जो क्राइसिस हुआ है इसको लेके हम लोग बहुत चिंतित हैं, तो एक तरीका है इसका बड़ा अच्छा। वो तो एक व्यापारिक एजेंसी है जो पोल सर्वे कर रहा है, वो एक व्यापारी एजेंसी, उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं, क्रेडिबिलिटी हमारी खराब होती है, हम एडिटर्स की, चैनल की, इनकी खराब होती है, अखबार की खराब होती है। तो हम अपनी क्रेडिबिलिटी कैसे रेस्टोर करें? तो मुझे लगता है, ये मेरा व्यक्तिगत विचार है जो हमने अभी थ्रो किया है कि शायद ये कारगर हो, उसमें यह है कि अगर मान लीजिए कि एक पोल सर्वे एजेंसी आती है, वो कहती है कि हमारा सैंपल साइज तीन हज़ार है और ये मेथोडोलॉजी है, अब आप उसमें से टेन परसेंट का रैंडम sampling करके उसको वेरीफाई करें कि क्या इन लोगों से, इन लोगों ने आपसे बात किया है, और ये जिम्मेदारी आपकी होगी। और तब जब भी आप पोल सर्वे दें तो पहले ये अंडरटेकिंग जनता को दें कि हमने ये पूरे विश्वसनीय है, हमने टेन परसेंट रैंडम sampling लेके इनके लोगों से बात किया है और ये उन लोगों ने तस्दीक किया कि हाँ हमसे पूछा गया था। अगर ये एक प्रक्रिया चले तो मेरे ख्याल से इसका सॉल्यूशन निकल सकता है।
लेकिन विपुल, न्यूज़ एक्सप्रेस का जो जो पर्दाफाश है, आ, मैं फिर एक रिपीट कर रहा हूं कि आप उससे पूरी तरह सहमत हो ना हो अलग कहानी है, लेकिन उसमें कई सर्वे कराने वाली एजेंसियों के प्रभारियों से और उनके जो मालिकान हैं या जो इंचार्ज हैं वो ये कहते पाए गए कि आप चिंता न कीजिए, हम कई संपादक हैं, बहुत सारे पत्रकार हैं जो हमारे पैनल पर हैं, जिन जो हम चाहेंगे वो करा देंगे, वो आप कहिएगा तो हम डिस्कशन भी करा देंगे इसके फेवर में। अब सवाल यह है कि जब इतना सारा नियोजन उनका है, इतना सारा समायोजन उनका है, इतनी सारी उनके पास कहानी है, कैसे करेंगे?
देखिए, एक तो बहुत अच्छी बात हुई ये स्टिंग हुआ, कम से कम ये जो बात जो ज़मीन में अंदर थी, बहुत सारे लोग कहते थे, सवाल उठाते थे, वो अब सामने आ गए सारी जनता के सामने। तो बहुत अच्छा है, इस पर रेगुलेशन पे लगातार बातचीत हो रही है, कार्यसूची पे आ गया, ये तो बात बहुत अच्छी है। लेकिन जैसे थानवी साहब भी कह रहे हैं और आप भी कह रहे थे कि देखिए, अगर आप किसी भी चीज़ को रोकेंगे तो वो भूमिगत हो जाएगी, और वो भूमिगत हो जाएगी तो फिर उसको किसी भी प्रकार से उसको नियंत्रित करना या उसके बारे में कुछ भी बात करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मेरा ये मानना है कि ये देखिए बहुत बड़ी एजेंट, बड़ा, बड़ा इंडस्ट्री है, 1824 में फैला हुआ था अमेरिका में। मैं ये देख रहा था कि जो नीलसन वगैरह कंपनियां हैं, इन लोगों का इतिहास देख रहा था, ये उन्नीस 1930 से तो सुचारू रूप से काम चल रहे हैं, मतलब अपना बहुत पुरानी संस्थाएं हैं, मार्केटिंग रिसर्च होती है हर एक चीज के ऊपर, public opinion के ऊपर पोल्स होते हैं। तो सवाल लौट फिर के किस पे आता है? ट्रांसपेरेंसी पे और प्रोफेशनलिज्म पे और प्रोफेशनल एथिक्स पे। देखिए, प्रोफेशनल एथिक्स जो है वो सर्वे एजेंसीज के भी होने चाहिए और स्थापित किए जा सकते हैं अगर हम चाहें ठीक तरह से।
थोड़ा मीडिया सख्त हो,
रैंडमाइज करने का मतलब ये जो आप कह रहे हैं ना वापस जाके पूछे भाई तुमसे सवाल पूछा था या नहीं पूछा था, वो कभी कारगर नहीं होगा। कारगर क्या होगा कि आपने जो भी तरीका अख्तियार किया है वो तरीका आप पब्लिक डोमेन पे डालें।
लेकिन विपुल, अब तो एजेंसियां ये भी कह रही हैं कि हम कैंडिडेट पुटअप भी करवा देंगे आपके लिए।
वो तो, वो तो बिल्कुल अगर मोटिवेटेड बिके हुए आदमी है तो ऐसे डॉक्टर मैं आपको बता दूं जो कि पूरी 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 तरह से, मतलब जो जिस तरह से हमारे यहाँ अस्पताल चलते हैं और एजेंसियां चलती हैं, प्रोफेशनलाइज तो हर एक को करने की ज़रूरत है। अगर आप सर्वे को किसी भी प्रकार से बैन करने की कोशिश करेंगे तो मेरे हिसाब से अभिव्यक्ति के ऊपर भी इसमें
मतलब एक व्याधि है और व्याधि का सॉल्यूशन जो होता है वो अंग काटना नहीं होता है, उसको
जी। जी जी
रेगुलेशन होता है ना, अच्छा रेगुलेशन कर सकते हैं।
उसको उसको इंप्रूव करना होता है।
आप एक देखिए, ये क्या अकारण है कि भारतीय जनता पार्टी जो है उसने बहुत जोश के साथ में कहा कि नहीं नहीं बिल्कुल इसके ऊपर बंदिश नहीं लगनी चाहिए, जबकि 2004 में अगर आपको याद होगा तो उन्होंने कहा था कि एक बार अधिसूचना जारी हो जाने के बाद में ये नहीं होना चाहिए।
जी। सर्वदलीय सहमति थी, ऑल पार्टी में सहमति थी।
अपनी अपनी सुविधा की बात है, पर सुनिए,
नहीं, लेकिन सर कनाडा में ऐसा है कि तीन दिन पहले, मतलब तीन दिन पहले तक आप नहीं कर सकते, कोई बड़ी बात नहीं है।
वो कनाडा भारत का आदर्श थोड़ी है,
नहीं, आदर्श नहीं, कोई बात नहीं।
बिल्कुल नहीं नहीं, अलग अलग देश हैं, अलग अलग स्थितियां हैं।
पर अलग अलग और, और, और उनकी हमारी, मैं बार बार इसलिए लिटरेसी की बात करता हूँ, हमारे लोग भले हैं भोले हैं और अनपढ़ जरूर हैं लेकिन ज्ञानवान हैं, पर जब आप अचानक एक प्रतिष्ठा हमारी इतनी जबरदस्त है लिखे हुए शब्द की और टीवी की भी, जब अच्छा ये अखबार में आ गया, ये पत्रकार ने कहा है, ये इतने बड़े संपादक ने कहा है, तो जो देहरी पे खड़ा हुआ मतदाता है वो टिल्ट होता है। और ए, एक मिनट, उसका लाभ भी उठाते हैं और इसकी वजह से पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, मैं ये कहता हूँ सबसे ज्यादा खुश या नाखुश वो होती हैं। और अखबारों पे और टीवी चैनलों के ऊपर कॉरपोरेट और पॉलिटिकल पार्टीज ये सामने नहीं आते हैं, पर पीछे से जो हैं ये इनकी पीठ पे सवार हैं और वो कैसे मैनिपुलेट करते हैं ये आपके एक्सपोज में सामने हुआ है।
एक मिनट मेरे एक एक मिनट बस इसी में थानवी साहब की बात का एक पैराडॉक्स देखिए आप।
जी।
एक तरफ यह है कि साहब ये पैसे लेके ये सब करते हैं, गलत है, और इतने सालों से ये गलत चल रहा है, ओपिनियन पोल का रेलेवेंस नहीं रहा। एक तरफ वो ये कह रहे हैं, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि साहब इतना इन्फ्लुएंस वोटर उससे होता है, अगर हम गलत हैं तो वोटर इन्फ्लुएंस कैसे होता है, और अगर इन्फ्लुएंस होता है तो इसका मतलब है इतने साल से एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस सही चल रहा है, तो ये पैराडॉक्स है।
अफवाहों से तो लोग आग लगा देते हैं, क्यों नहीं होता है? अफवाहों से तो मुजफ्फरनगर में क्या हुआ?
नहीं, ये सब पिछले पचास साल से हम आग नहीं लगा रहे, पिछले पचास साल से जनता आग नहीं, उसको सोचने का टाइम है।
मेरी बात में कोई पैराडॉक्स नहीं है, मेरा कहना उसकी जरूरत नहीं है।
लेकिन लेकिन हरतोष, हरतोष, मतलब हम केवल भारत जैसे एक विकासशील देश की बात नहीं कर रहे हैं, दुनिया के जो विकसित देश हैं वहाँ के भी जो बड़े सोशियोलॉजिस्ट हैं, बड़े जो वहाँ के थिंकर्स हैं, वो मानते हैं कि भाई मीडिया के जरिए राय का निर्माण किया जाता है।
ये ये केवल मीडिया राय देता ही नहीं है, कई बार राय निर्मित भी करता है। तो अब सवाल इस बात का है कि क्या मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस को इस बारे में विचार नहीं करना चाहिए? क्या आपको लगता है कि इससे स्वयं एक पहलू जो बहुत महत्वपूर्ण है कि अपनी रिपोर्टिंग, जो चुनाव रिपोर्टिंग है, वो कहीं ना कहीं गायब हो रही है? ओपिनियन पोल और चुनाव सर्वे के दबाव में पूरी की पूरी चुनाव रिपोर्टिंग खत्म हो रही है, चाहे प्रिंट हो चाहे विजुअल हो।
जी, ये कई चीज़ें सच हैं। अब कहाँ पे जाके ओपिनियन पोल्स पे रिस्ट्रिक्शन आनी चाहिए, इस पे विचार होना चाहिए, और कुछ हद तक इलेक्शन कमीशन सोचती है जहाँ पे पोल अनाउंसमेंट की डेट है, आप इस पे बहस कर सकते हैं चार दिन, पाँच दिन, महीना। ज़रूर I think इस पे कोई डिबेट नहीं होना चाहिए कि कहीं ना कहीं आके इस पे रोक होनी चाहिए।
हम हम
पर एक और चीज़ है कि पर जहाँ तक कंप्लीट बैन की बात है,
कौन जीतेगा कौन हारेगा ये ना मत बताइए।
जी,
उसकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आप पार्टीज के इंटरनल सर्वे रोक सकते हैं क्या? आप प्राइवेट जो सर्वेज हो रहे हैं उनको रोक सकते हैं? और क्या आप कल कहेंगे कि अगर मैं नहीं, पर तो आप कहां पे जर्नलिस्ट को रोकेंगे?
लेकिन वो छप नहीं रहे हैं, वो प्रसारित नहीं हो रहे हैं कहीं।
कल मेरे को जर्नलिस्ट को पता चल गया कि बीजेपी ने ये सर्वे कराया है, उसके मुताबिक ये आप
उसके बारे में रूमर्स फैलेंगी, रूमर।
लेकिन
वहां पे लाइन लगा देंगे कि
वो विज्ञापन की तरह तो दे ही देते हैं, वो विज्ञापन की तरह तो छाप ही सकते हैं।
ठीक है, इस पर हो सकता है नहीं, ठीक है, हमारे पैनल्स के बीच में इस पे मतभेद है, इसमें कोई दो राय नहीं, और ये सारे पत्रकारिता में है, पूरे देश के मीडिया में भी है, और मतभेद होने चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
लेकिन हम ये एक अंतिम बात जो बिल्कुल एक एक लाइन में पूछना चाहते हैं, समय खत्म हो चला है, कि चुनाव रिपोर्टिंग जो पहले होती थी आज जो हो रही है बिल्कुल खर्च नहीं किया जा रहा है, और जबकि ओपिनियन पोल पर लाखों करोड़ों खर्च हो रहे हैं, ये ऑन रिकॉर्ड है सब कुछ। हम एक एक लाइन में जाना चाहते हैं, हम थानवी जी से शुरू करते हैं। चुनाव रिपोर्टिंग क्या बचाने के लिए भी ओपिनियन पोल कहीं ना कहीं कुछ रेगुलेट करना होगा उसको?
निश्चय मेरा मानना है कि अगर आप सर्वे करवाना चाहते हैं अपने जिम्मेदार पत्रकारों से करवाइए और उसमें सीटों के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि उससे लोगों को उलझन पैदा होती है। आप अपनी राय अखबार की, टीवी की, के मोटे तौर पे ये चीज़ है, वो एक पत्रकारिता के घेरे में आएगी, लेकिन वो जो बाहर की दुकान है उसको आप अपने यहाँ पे मत लेके आइए।
विपुल, विपुल
मेरा मानना यह है कि देखिए, जो अच्छी पत्रकारिता नहीं हो रही, लोग जाके कहानियां नहीं लेके आ रहे, उसका ओपिनियन पोल से कोई लेना देना नहीं है।
स्पॉट से।
वो अच्छी नहीं हो रही क्योंकि आपके न्यूज़ गैदरिंग बजट्स कट रहे हैं, आप जो है वो लोगों को भेजना नहीं चाहते बाहर, और पचास चीज़ें। इसमें यह है, इसका संबंध मेरे हिसाब से अभिव्यक्ति के साथ है।
आ, लेकिन N K Singh, एक वरिष्ठ पत्रकार होने के नाते क्या आपको नहीं लगता है कि एक बहुत ही शॉर्टकट मिल गया है, एक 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 बल्कि एक एक हाथ में हथकंडा मिल गया है मीडिया के जो बड़े बादशाह हैं, बड़े जो चलाने वाले लोग हैं, कि भाई हमने इतना खर्च कर दिया ओपिनियन पोल पर, जनता बहुत खुश है इससे, और इसलिए चुनाव रिपोर्टिंग होनी नहीं चाहिए, स्पॉट पर रिपोर्टर भेजा नहीं जाना जाना चाहिए, पैसे की जरूरत नहीं है।
नहीं, आपके सजेशन का जो सबसे बड़ा, आपके सजेशन का जो सबसे बड़ा खतरा है वो ये है कि अब तक तो कम से कम 3000 सैंपल साइज, 5000 सैंपल साइज से आप ओपिनियन लेते थे। अब एक रिपोर्टर जाएगा और रिपोर्टर अपनी ओपिनियन बना के वो जनता को परोस देगा, तो खतरा ये है कि एक
No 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 no, survey survey की बात नहीं है, सर्वे की बात नहीं है, चुनाव रिपोर्टिंग की मैं बात कर रहा हूं।
व्यू भी, वो भी, वो भी,
वो वो
मैं बात कर रहा हूं कि वो
वो भी एक ही
वो सीटें नहीं बताएगा ना।
वो वो डिफरेंट कलर्स जो है वो वो, वो
एक साइंटिफिक तरीका है।
उससे भी उससे भी प्रभावित होगा।
जी जी
पर देखिए, ये एक जर्नलिज्म का एक लार्जर प्रॉब्लम है। स्टूडियो डिस्कशन जैसे हम यहाँ कर रहे हैं, जो ओपिनियन की एक्सप्रेशन है उसने रिपोर्टिंग पे हर तरह असर डाल दिया।
या
तो ये सिर्फ ओपिनियन पोल पे रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, आपकी प्राइम टाइम टेलीविजन एक ओपिनियन का जायरा बन गया है जहां पे चार लोग बैठ के अपनी ओपिनियन देते हैं और वहां पे रिपोर्टाज नहीं हो रही है।
अपनी देर
तो ये प्रॉब्लम सिर्फ ओपिनियन पोल को रोकने से नहीं जाएगी।
जी, आज जिस तरह के सर्वे कराए और दिखाए जा रहे हैं उनमें ज्यादातर ऐसे हैं जो लोगों की राय का सच दिखाने की बजाय लोगों में राय का निर्माण करते नजर आ रहे हैं। मोटी रकम लेकर कथित चुनावी सर्वेक्षण के मनमाफिक नतीजे भी दिखाने को तैयार हैं। ये इन्हें अभिव्यक्ति की आजादी से जोड़ना आजादी और अभिव्यक्ति जैसे शब्दों का शायद अपमान है। जब चुनाव आयोग कहता है कि चुनावी अधिसूचना के बाद सर्वे बंद हों तो कुछ लोगों को बात नागवार गुजरती है, पर मीडिया के लिए शायद मेरे हिसाब से यह फायदे की बात हो सकती है, खासकर पत्रकारिता के लिए। शायद इससे हमारे, हमारी मरती हुई चुनाव रिपोर्टिंग को फिर से जिंदा होने का एक मौका मिलेगा। मीडिया हाउसों को तब सर्वे के बजाय रिपोर्टिंग की तरफ लौटना होगा। पत्रकार और पत्रकारिता के लिए वो सुखद दिन होगा। हो सकता है मेरी बातों से मीडिया के हमारे बहुत सारे साथी, समाजशास्त्री, समाज के लोग हो सकता है थोड़ी बहुत असहमति रखते हों, लेकिन बहस तो होनी चाहिए ताकि एक सहमति तक पहुंचा जा सके। देश के लिए, समाज के लिए, लोकतंत्र के लिए, मीडिया के लिए, सबके लिए शायद ये बेहतर है। इन शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप चारों लोगों ने इस पार्टिसिपेट किया और देखते रहिए राज्यसभा टेलीविज़न।